ओम सिरी गनीशाय नमदूस्तू एश्टू समाधान यूट्योग चैनल में आपका हारदिक श्वागत है दूस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन सितंबर सनीवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके उच्छ इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती है अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साती सात आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोडने के लिए आपके पास पूरी उर्जा और सेंसक्ती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिससे आपकी आर्थिक इस्तितियां भेतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सहयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परन्तु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक सुखों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकदमा या प्रॉपर्टी से संबंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीत दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ इसाथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महत्पूर्ण चीजे के भूलनी की भी आज संभवना बन सकती है दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्रे में जुटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यता परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मानसिक रूप से धकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका आसर रिस्तों पर पड़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली है दोस्तों आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदूर होने की संभवना पाई जाती है साथिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदि नई रिलेशनसिप है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैंसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गति विद्यों में परिशानिया आ सकती हैं लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी स्थिती रहेगी कर छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से थकान का अनुभव आज आप कर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विद्यार्टियों के लिए समय अच्छा है नवकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जी हैं दोस्तों आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक समपत्ति प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाही नहीं करनी आज आपको अपनी सेहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तों मद्यहान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वाहन चलाते समय शावधानी बरते दोस्तों अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसले दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजन योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आप के लिए विशेश उपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत रहोने के बाद अपनी लंबाई के बराबर काले रंग का धागा नाप ले या दोस्तो फिर आप एक पत्ता बरगद का तोड़े या दोस्तो उसे आप सुच्छ जल से या फिर गंगा जल से दो कर पहुँच ले अब इस पत्ते पर अपनी कामना रूपी नापा हुआ काला धागा इस पत्ते पर आप लपेड दे या दोस्तो इसके बाद आप इस पत्ते को भगवान शनिदेव कर शमन अन करते हुए बहते हो जल में प्रहित कर दे और साथिसाथ अपनी मनों काम नहें मांगें या दोस्तो ऐसा करने से आपके जीवन की सभी प्रकार की बादाएं दूर होंगी और आपका भाग्यें चमकने लगेगा। या दोस्तो आप इस उपाय को वश्य करें, आपको वश्य ही विशेस लाब प्राप्त होगा। दोस्तो भगवान शनिदेव का सिरवाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश शनिदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक दरना ना भूलें, धन्यवाद!